आज की कक्षा में हम अपनी पाठ्य पुस्तक साहित्य सौरभ का पाठ चिट्ठी पढ़ेंगे, जो हमने पिछली कक्षाओं में पढ़ना शुरू किया था। पाठ के लेखक हैं अखिलेश। इस कहानी में लेखक ने युवाओं में बेरोजगारी की समस्या को उजागर किया है कि किस प्रकार शिक्षा शिक्षा ग्रहण करने के समय, पढ़ाई करने के समय विद्यार्थियों के दिन मज़े से कटते हैं। पर जब यथार्थ का सामना होता है, तब परिस्थिति कैसी होती है, यही हम इस पाठ में पढ़ेंगे। पिछली कक्षा में हम पृष्ठ नंबर 125 पढ़ रहे थे। वहीं से आगे पढ़ना शुरू करते हैं। मंडली के नेतृत्व में तमाम युवा कलाकार छात्र भवन में हो रहे नाट्य समारोह का विरोध करने वाले थे, क्योंकि कला भवन एक सरकारी संस्था थी और इसके कार्यक्रम जनता और उसके अपने कलाकारों से मुँह मोड़े रखते थे। इसमें दर्शक, श्रोता, अफसर वगैरह होते और कलाकार विदेशी मेकअप में ऐठे रहने वाले। यहाँ शराब की झमझम बारिश और रासलीला के प्रयत्न की सुरसुरी समय असमय हर समय देखी जा सकती है। विनोद ने कहीं से कार्यक्रम का पास उपलब्ध कर लिया था। योजना यह थी कि वह हमारे विरोध के पर्चों का बंडल झोले में छुपाकर भीतर हो जाएगा और भीतर जितना बांट सकेगा, बांटेगा। बाकी लोग बाहर नारेबाजी करेंगे। कला भवन की कमर तोड़ने की अब हम ठान चुके थे। तो मंडली के लोगों का एक रूप था, बौद्धिक, मस्त और निर्भय। ज़िंदा दिली की रोशनाई में डूबी कलमें थे हम, पर हम और भी कुछ थे। कहीं कुछ बुरा देखें, बुरा सुने, हम क्रोध से कांपने लगते। इतने अजीब थे हम कि यदि खुद ही गलत कहे या कर जाते तो खुद पर ही खफा होने लगते। हम पोस्टर चिपकाते, नारे लगाते, हम जुलूसों में होते, सभाओं में होते, हड़तालों में होते, हम पुलिस और गुप्तचरी के रजिस्टर में दर्ज थे। सचमुच हम पढ़ाकू और लड़ाकू थे। हम गर्म तंदूर पर पक रही रोटियाँ थे, लेकिन हम ऊपर उड़ते, गैस भरे रंग बिरंगे गुब्बारों की तरह थे। हम उड़ रहे थे, हम उड़ रहे थे। उड़ते उड़ते हम ऐसे वायुमंडल में पहुँचे जहाँ हम फूट गए। अब हम नीचे की ओर गिर रहे थे।
अपना संतुलन खोए हम नीचे की ओर गिर रहे थे। हमारा क्या होगा हमें पता नहीं था। हमें नौकरी मिल नहीं रही थी, जबकि वह हमारे लिए सांस थी इस वक्त। उपमा मुझसे उखड़ी उखड़ी रहने लगी। जब भी मिलती, मशविरा देती कि मुझे कंपटीशन की पढ़ाई और मेहनत से करनी चाहिए। इस पर मैं क्रुद्ध हो जाता, नाराज़ हो जाता। धीरे धीरे हमारे संबंधों के पाँव उखड़ने लगे। सदानंद जी भी मंडली से दोस्ताना अंदाज में नहीं मिलते। वह मंडली पर दया करने लगे थे। अब हम भोजन के लिए लाल तिकड़म नहीं करते थे। न होने पर भूखे रह जाते। उधार लेने का मनोबल भी खो चुके थे हम। कोई हमसे पूछता, क्या कर रहे हो? तो प्रत्युत्तर में हम कांपने लगते। किसी से मिलने के पहले ही हमारे दिल की धड़कन तेज हो जाती। कहीं पूछ न लिया जाए, क्या कर रहा हूँ मैं? आपस में मिलना कम होने लगा। हम परस्पर कतराने लगे। हमारे बीच मोहब्बत बदस्तूर थी पर बातचीत में हम थोड़ा कटखने हो गए थे। एक बार हम लोग छुट्टियों में अपने अपने घर गए।
लौटने पर हम सभी थके और हारे हुए लग रहे थे। हमने अपने माता-पिता और परिचितों को निराश किया था, जिससे वे चिढ़ गए थे। उन्होंने हमें हिकारत से देखा था और हम हार गए थे, थक गए थे। अगला पृष्ठ देखते हैं। फिर भी हमने तय किया था कि हम घर चले जाएँगे। हम कुटिया पर इकट्ठा होने वाले थे अपने अपने घरों को प्रस्थान करने के लिए। हम खुशी या फ़ायदे के लिए वापस हो रहे थे। हम खुशी या फ़ायदे के लिए नहीं वापस हो रहे थे। हम मजबूर थे, क्योंकि यहाँ तो जीना मुहाल हो गया था, गुजारा मुश्किल था। बात की कहानी यह है कि हम कुटिया पर इकट्ठा हो गए थे। विनोद का यह कमरा आधुनिक शैली का था, पर अब उसकी जीवन पद्धति ने इस आधुनिकता का कबाड़ा कर दिया था। किताबें और कपड़े हर जगह फैले हुए थे। उसने हर जगह रंगीन तस्वीरें चिपका रखी थी। चे ग्वारा की बगल में एक सुंदरी कूल्हे मटका रही थी। सबसे पहले त्रिलोकी बहका। वह हाथों में शराब का ग्लास लेकर खड़ा हो गया और बोला, भाइयों और बहनों, नेताजी यहाँ कोई लड़की नहीं है, प्रदीप चिल्लाया। वह भी हल्के, बहुत हल्के सुरूर में आ गया था। बड़े अफसोस की बात है, त्रिलोकी दुखी होकर बोला। यह भारतवर्ष के लिए बहुत बड़ा दुर्भाग्य है कि हम जैसे युवकों के पास न प्रेमिकाएँ हैं और न नौकरियाँ। हम किसके सहारे जिएँ? मैं जानता हूँ जानता हूँ, लो मैं बैठ जाता हूँ। पब्लिक अब समझदार हो गई है, सवाल जवाब करने लगी है। सवाल जवाब ही तो नहीं कर रही है जनता, वरना हमारी यह दशा नहीं होती नहीं होती। दीनानाथ ने धीमे से अपने से ही कहा। त्रिलोकी को छोड़कर बाकी मंडली अभी नशे में नहीं थी। नशे की पूर्वावस्था सुरूर में थी। आखिर हम यहाँ क्यों इकट्ठा हुए हैं? मदन मिश्र दार्शनिक अंदाज में बोला। मैंने कहा, यहाँ हम विदाई समारोह के उपलक्ष्य में एकत्रित हुए हैं। हम नागरिक नहीं हैं। दुखी दुनिया के नागरिक मजदूर और किसान होते हैं, जिनके श्रम का शोषण होता है। हमारे पास तो सामाजिक श्रम करने का भी अधिकार नहीं है। त्रिलोकी तैश में आ गया था। जिसके पास कोई काम नहीं होता, वह आदमी नहीं होता। हम आदमी नहीं हैं। इस व्यवस्था ने हमें आदमी नहीं रहने दिया। हमसे हमारा होना छीन लिया गया। त्रिलोकी सुबकने लगा। वह सिर झुकाए सुबक रहा था, जैसे काठ मार गया। काठ मार गया का अर्थ है सदमा लग जाना, शौक लगना। हम सब स्तब्ध हो गए। इस बात को कृष्णमूर्ति ने, कृष्णमणि ने सबसे पहले भांपा। वह आहिस्ते से त्रिलोकी के पास गया और उसके लटके हुए मुँह पर एक टिप्पणी लटका दी। मुँह से एक टिप्पणी लटका दी। नेताजी, ईश्वर एक दिन तुम्हारी सुनेगा ज़रूर।
तुम इसी तरह भाषण दो, लेकिन भाषण के बाद असल में सुबकना छोड़ दो तो एक दिन सच्ची मुच्ची में हो जाओगे और मौज करोगे। कृष्णमणि ने उसको दिलासा देते हुए कहा। अगला पृष्ठ देखते हैं, पृष्ठ 128। हम एक दिन मर जाएँगे और कोई जानेगा भी नहीं। विनोद मेजबानी भूला नहीं। आप लोगों में जिसके ग्लास खाली न हो, कृपया उन्हें जल्दी खाली कर लें। यह साकी जाम का दूसरा पैग ढालने के लिए उतावला है। काश आज हम किसी रूपसी के साथ पीते तो रात कितनी हसीन होती। रघुराज था। मार इसको हमने चौंक कर देखा, प्रदीप था। उसे भी चढ़ गई थी। उसने फिर कहा, मार इसको, और चुप हो गया। मैंने पूछा, किसे मार रहे हो? अपने दोस्तों के लिए नहीं कह रहा हूँ, बस मार इसको। हम दूसरा पैग पीने लगे। रात और ठंड दोनों बढ़ गई थी। दीनानाथ ने उठकर खिड़कियाँ बंद कर दी। हमने सिगरेट सुलगा ली। उनका धुआँ कमरे में घुमड़ने लगा। मदन ने घूंट लेकर सिगरेट पी और कहा, रोज मेरी मृत्यु होती है, रोज कई कई बार मृत्यु, मेरी मृत्यु होती है। कोई मुझसे पूछता है तुम क्या करते हो, और मैं मर जाता हूँ। प्रदीप धुत होने के करीब पहुँच गया था। वह किसे मारना चाहता था? तुम लोग समझते हो होगे मैं नशे में हूँ, लेकिन मैं होशो हवास में कह रहा हूँ। बेरोजगारी के कारण मैं कई कई बार रोया हूँ। पिछली बार का रक्षाबंधन था, बहन को देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं था। भाई उसके लिए कपड़े ले आए थे।
मेरे पास कुछ नहीं था। बहन ने मेरे सिरहाने की किताब में चुपके से सौ का नोट रख दिया। उसे पॉकेट में रख खूब रोया। मैंने उसे कुछ नहीं दिया। वह नोट अब भी मेरी डायरी में रहा है। मैं उसे देखता हूँ और उदास हो जाता हूँ। कृष्णमणि अपने चेहरे पर हाथ फेरने लगा। माँ बाप दो आँखें नहीं करते, यह झूठ है। विनोद ने एक सांस में कह डाला, मेरे माँ बाप मेरे कमासुत भाई की चापलूसी तक करते हैं, पर मुझे देख जल भुन जाते हैं और मैं, मेरा पिता से कोई संवाद नहीं। एक दिन उन्होंने गुस्से में चीख कर कहा, लोग पूछते हैं, तुम्हारा बेटा क्या करता है? मैं क्या बताऊँ उन्हें? बोल, जवाब दो, बोल। बस इसी दिन से हम एक दूसरे से नहीं बोले। यहाँ पर सभी मित्र अपनी शिक्षा ग्रहण करने के बाद बेरोजगारी की ज़िंदगी जी रहे हैं। रोज़गार न मिलने के कारण भूखे रहने की नौबत आ गई है। वो अपने घर जाना नहीं चाहते, पर उनके पास कोई और मार्ग भी शेष नहीं है। भूख और आर्थिक अभाव इस कदर है और नौकरी का दूर दूर तक कोई ठिकाना नहीं है। आगे की कहानी पढ़ते हैं। दीनानाथ आँखें स्थिर कर कुछ सोचने लगा। कहीं खो गया था वह। लो मैं भी बता देता हूँ। रघुराज ने अपना सिर उठाया। उसकी आँखें सुर्ख लाल थीं।
रघुनाथ जो हर वक्त हँसी मज़ाक का माहौल बनाता था, वह भी अपनी सच्चाई सबके समक्ष रखने के लिए आतुर हो गया। उसने कहा, मैं अपना रहस्य खोलता हूँ। अब हम जा रहे हैं तो क्या छिपाना? मैं लड़कियों के पीछे कभी नहीं भागा। मैं एक कपड़े की और दवा की दुकान पर पार्ट टाइम काम करता रहा। मालिक मुझे ढाई सौ रुपए का चाकर समझते रहे। मैं मैं, वह चुप हो गया। उसकी आवाज़ फंसने लगी थी। एक एक करके सारे मित्रों ने अपनी बदहाली की कहानी कह सुनाई। ऊपर से जो प्रसन्न और शांत दिख रहे थे, सबके अंदर कितनी पीड़ा थी। आज वह इन बातों से दर्शनीय हो रही थी। हर एक मित्र, फिर वह चाहे त्रिलोकी हो, दीनानाथ हो, प्रदीप हो, कृष्णमणि हो, विनोद हो या रघुराज, सब अपनी बातें सच सच बता देना चाहते थे अपनी मित्र मंडली को। मंडली अवाक थी रघुराज की बात से। रघुराज ने अपना चेहरा फिर घुटनों में छिपा लिया। हम सभी ने अपनी राम कहानी कही। हमने तीसरा पेग लिया। हमने चौथा पेग पिया। पांचवा पिया। हम लुढ़कने लगे। विनोद ने कहा, हम खाना कैसे खाएँगे?
भविष्य में हमें भूखे रहना है। हम आज भी भूखे रहेंगे। मदन डावाडोल होते हुए उठ खड़ा हुआ। हम सभी खड़े हो गए। हम कुटिया के बाहर खड़े थे अलग अलग दिशाओं की तरफ़ जाने के लिए। हम कुटिया के बाहर खड़े थे अलग अलग दिशाओं की तरफ़ जाने के लिए। रात गाढ़ी थी और हवा सरसरा रही थी। हमारे मुँह बंद और चेहरे खींचे हुए थे। अच्छा दोस्तों, रघुराज ने गला साफ़ करते हुए दोबारा कहा, हम सारे दोस्त फूट फूट कर रो रहे थे। जब सारे के सारे मित्र इतने कष्ट, इतनी तकलीफ़ और इतनी परेशानियों से गुजर रहे थे और उन्होंने बहुत सुंदर समय साथ व्यतीत किया था तो अपने सभी दोस्तों को इस प्रकार टूटते देखना लेखक के लिए बहुत अधिक कठिन सिद्ध हो रहा था। सभी दोस्त एक साथ फूट फूट कर रो दिए। उस दिन अलग होने से पहले हमने तय किया, हम में से यदि कोई कभी सुखी हुआ तो सारे दोस्तों को, सारे मित्रों को खत लिखेगा।
विडंबना देखिए इस कहानी की। लंबा समय बीत गया, इंतज़ार करते किसी दोस्त की चिट्ठी नहीं आई। मैंने भी दोस्तों को कोई चिट्ठी नहीं लिखी है। यहाँ पर लेखक बहुत ही भरे मन से यह कह रहे हैं कि उन सभी ने यही निश्चय किया था कि उनमें से जो भी जीवन में सुखी होगा, वह अपने सारे मित्रों को पत्र अवश्य लिखेगा। लेकिन आज तक उसे अपने किसी मित्र की कोई भी चिट्ठी नहीं आई। और दुख की बात तो यह है कि लेखक ने भी अपने दोस्तों को कभी कोई चिट्ठी नहीं लिखी। इसी के साथ यह पाठ चिट्ठी यहाँ समाप्त होता है। इसके कुछ प्रश्न देख लेते हैं पाठ पर आधारित। चिट्ठी कहानी में बेरोजगारी की समस्या को उजागर किया गया है, उसका चित्रण कीजिए। इसी प्रकार एक और प्रश्न इस पाठ पर है आधारित। चिट्ठी कहानी की कथा वस्तु लिखिए। कहानी के किस किस मोड़ पर लेखक के जीवन में क्या क्या परिवर्तन आए, यह स्पष्ट कीजिए। इसी के साथ ही आज की कक्षा यहीं समाप्त होती है। अगली कक्षा में हम साहित्योत्तर अभ्यासक्रम शुरू करेंगे।